Okay guys, very very good morning everyone. अब शायद मैं लाइव आ चुका हूं, मैं कोई भलते ही सेशन में चले गया था, राइटिंग प्रैक्टिस वगैरह कल वगैरह के सेशन में मैं आज ही लाइव एंट्री मार लिया था। गजब भाई साहब, नेक्स्ट लेवल, एकदम नेक्स्ट लेवल। ठीक है, चलिए आइए ध्यान दीजिए, इतने सारे जब मैसेज भेजते हैं ना सामने वाले तो ऐसी हरकतें होती है, अब क्या बताएंगे, छोड़िए। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ बेटा, बहुत बहुत स्वागत है आपका सोगा के यूनिट नंबर 4 के अंदर वन शॉट सेशन लेने की कोशिश करेंगे आज हम लोग, लेकिन थोड़ा सा लेट हो चुके हैं यार। अब देखते हैं कितना हो पाता है, कितना कंप्लीट हो पाता है। अगर मैं बात करूं बेटा आपके साथ, मेरा नाम है Indresh Gandhi. ये पर्टिकुलर चीजें इंट्रोडक्शन, खैर वो चीज अगर मैं कहूँ तो मेन चीज जो आपको ध्यान रखना चाहिए वो है, मैं आपको ca foundation का लॉ और इंटरमीडिएट का ऑडिट पढ़ाता हूँ। इस पर्टिकुलर टेलीग्राम चैनल को अगर आपने अब तक ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर दीजिएगा, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और unacademy के लर्निंग ऐप के ऊपर अगर आपने अब तक मुझे फॉलो नहीं किया तो फटाफट फटाफट मुझे फॉलो कर दीजिएगा। नेक्स्ट unacademy के क्लासेस की बात करूं आपके साथ तो फ्री क्लासेस और पेड क्लासेस दो तरीके के यहाँ पे क्लासेस होती है। फ्री क्लासेस के अंदर रोज सुबह 9 बजे लाइव आता हूँ, रोज शाम में 5 बजे लाइव आता हूँ। और पेड क्लासेस की बात करूँ तो प्लस या आइकॉनिक का आपको सब्सक्रिप्शन लेना होता है, जिससे आप बेहतरीन तरीके से हमसे आप पढ़ सकते हैं, एक लेवल नेक्स्ट तरीके से आप हमसे पढ़ सकते हैं। मैं अगर बात करूँ बेटा आप लोगों के साथ, प्लस के अंदर आपको live class, weekly test, unlimited access और स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलते हैं। सेम चीजें आपको आइकॉनिक में मिलती है। उसके अलावा personal guidance, study planner, study material, expert guidelines और टेस्ट एनालिसिस जैसी सारी सारी चीजें आपको मिल जाती है। कौन से चीज के अंदर आपको मिलती है? आइकॉनिक के अंदर, राइट। जब भी आप प्लस या आइकॉनिक का कोई भी सब्सक्रिप्शन ले, आप यहाँ पे आईजी सर के कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अलग अलग मंथ्स के लिए होता है, ये अलग अलग अमाउंट्स के लिए होता है, सीधी सी बात है। और प्लस या आइकॉनिक का आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और आईजी सर के कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, समझे बात को। चलिए आइए ध्यान दीजिए, अब मैं अगर बात करूं आपके साथ तो स्पेशल 26 सीरीज चालू होने वाली है बेटा 16 अप्रैल से सुबह 9 बजे। 16 अप्रैल से सुबह 9 बजे स्पेशल 26 सीरीज चालू होने वाली है। बहुत ही मजेदार ये सीरीज होंगी और एकदम नेक्स्ट लेवल हम लोग उसके अंदर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को कंप्लीट करेंगे, इस चीज का ध्यान रखिएगा, समझे आप बात को। चलिए मैं अगर बात करूं आपके साथ नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड, वो हम लोग देखने वाले बेटा सेल ऑफ गुड्स एक्ट का यूनिट 4 आज हम लोग चालू करेंगे। मैं अगर बात करूं सबसे पहली चीज जो है बेटा वो है अनपेड सेलर की। कौन सी चीज की? अनपेड सेलर की। अब ये अनपेड सेलर का मतलब क्या होता है करके, जैसे फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर शॉप में ये पर्टिकुलर व्यक्ति कौन हुआ, ये पर्टिकुलर शॉप का ओनर हुआ। अब ये व्यक्ति इस व्यक्ति को, ये व्यक्ति इस व्यक्ति को, अगर मैं बात करूं आपके साथ, ध्यान दीजिए बेटा, ये हो गया मान लीजिए नाम अभी के लिए रामू नाम याद रखिए आप, क्या नाम याद रखेंगे? रामू करके आप नाम को ध्यान रखेंगे। और वही मैं अगर दूसरी ओर कहूं बेटा आप लोगों के साथ, दूसरे और कौन है हमारे यहाँ पे? दूसरे और हमारे यहाँ पे सैम है। कौन है जल्दी से बताएंगे? सैम है। दूसरी ओर हमारे सैम है। अब इस चीज का आप ध्यान रखिएगा बेटा, एक तरफ है रामू, दूसरे तरफ है सैम। बेटा रामू क्या कर, रामू है ना, सुनना बात को, सैम रामू से गुड्स खरीदता है। सैम रामू से क्या खरीदता है, जल्दी से बोलो, गुड्स खरीदता है। और ऑब्वियस सी बात है, अब सैम को रामू को क्या देने होंगे, सैम को रामू को पैसे देने होंगे। तो अब समझिए आप बात को ध्यान दीजिए, अगर सैम रामू को पैसे नहीं देता है, अगर सैम रामू को पैसे नहीं देता है तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं क्या कहूंगा, ये पर्टिकुलर व्यक्ति को अनपेड सेलर बोला जाएगा। जल्दी से बोलो, ये पर्टिकुलर व्यक्ति को क्या बोला जाएगा, ये पर्टिकुलर व्यक्ति को अनपेड सेलर बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा, अनपेड सेलर बोला जाएगा। मैं अगर बात करूं बेटा आप लोगों के साथ नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज की, अब आप ध्यान रखना यहाँ पे अनपेड सेलर का मतलब क्या होता है, फिर से समझ लो एक बार। अनपेड सेलर का व्यक्ति का मतलब ये होता है ऐसा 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 कोई पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट जिसके अंदर, ऐसा कोई पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल जिसके अंदर बेटा क्या, seller is under obligation to deliver the goods. मैं अगर बात करूं तो सेलर ऑब्वियसली बात है गुड्स देगा और बायर उसके बदले में क्या देने वाला है, प्राइस देने वाला है। क्या देने वाला है, जल्दी से बोलो, प्राइस देने वाला है। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं क्या कहूंगा, ध्यान दीजिए यहाँ पे, और ये तीन चीजें हो जाती है तब मैं कहूंगा कि सेलर हमारा अनपेड है करके। कौन सी कौन सी है सर, वो तीन चीजें बताओ ना। पहली वाली चीज देखिए, पहली वाली चीज क्या है, whole of the price has not been paid, मतलब पूरा पूरा पैसा। मान लीजिए ये गुड्स 1000 रुपए के दिए गए थे करके, लेकिन अभी तक सैम ने केवल और केवल 900 रुपए दिया है। तो मैं क्या कहूंगा, समझिए बात को, मैं इस पर्टिकुलर चीज को कहता हूं कि पूरा पैसा अब तक नहीं दिया गया है। सेकंड वाली चीज ध्यान रखिए, वो कौन सा है, when the bill of exchange या नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। मतलब क्या, देखिए शॉपकीपर वालों ने सैम को क्या दिया था, बिल ऑफ एक्सचेंज दिया था, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, सैम ने अभी तक बिल ऑफ एक्सचेंज को भी एक्सेप्ट नहीं किया है। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर ये शॉप का जो व्यक्ति है, मतलब जो रामू है हमारा जो सेलर है बेटा, उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम लोग कहते हैं कम ऑन एवरीवन, वो पर्टिकुलर व्यक्ति को अनपेड सेलर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कम ऑन एवरीवन, वो पर्टिकुलर चीज को अनपेड सेलर बोला जाता है। ठीक है, यस। मैं अगर बात करूं आपके साथ तो ये दोनों चीजें होती है। मतलब सीधी सी बात, सीधा सा लॉजिक ये है बेटा कि अगर ये व्यक्ति को अपना अगर अमाउंट लेने का बनता है और वो अमाउंट अभी भी पेंडिंग है, क्या कह रहा हूं मैं, अगर एक अमाउंट लेने का बनता है और वो अमाउंट क्या है बेटा, जल्दी से बोलो, और वो अमाउंट क्या है, पेंडिंग है, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं क्या कहता हूं कि ये पर्टिकुलर व्यक्ति अनपेड सेलर बन जाता है। क्या बन जाता है, सभी लोग बोलेंगे, वो पर्टिकुलर व्यक्ति को अनपेड सेलर बोला जाता है, अनपेड सेलर बोला जाता है। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। मैं अगर बात करूं आप लोगों के साथ तो rights of an unpaid seller कौन से कौन से, ध्यान रखिए कि एक अगर व्यक्ति अनपेड है, मतलब एक पर्टिकुलर सेलर अगर अनपेड है तो ऐसे सिचुएशन में उसके कौन से कौन से राइट्स है, उसके बारे में आइए बात करते हैं। ध्यान दीजिएगा, समझिएगा बात को। कौन सी चीज के बारे में बात करेंगे, राइट्स के बारे में बात करेंगे, अनपेड सेलर के राइट्स के बारे में बात करेंगे। ध्यान रखना, समझिएगा बात को। तो अनपेड सेलर के तीन प्रकार के राइट्स होते हैं, समझिए बात को, ध्यान दीजिए। अनपेड सेलर के कितने प्रकार के राइट होते हैं, तीन प्रकार के राइट होते हैं। पहला राइट होता है गुड्स के ऊपर, that is lien on the goods करके, मतलब क्या, गुड्स के ऊपर कब्जा जमाना। गुड्स के ऊपर जल्दी से बोलो क्या करना, गुड्स के ऊपर कब्जा जमाना। दूसरी वाली चीज, अगर बेटा समझिए बात को, बायर अगर आपका इंसॉल्वेंट हो जाता है तो ऐसे सिचुएशन में स्टॉपिंग इन ट्रांजिट भी बिल्कुल बिल्कुल वर्क कर सकता है। क्या होता है इसके बारे में हम लोग डिटेल में देखेंगे, कोई दिक्कत लेने की बात नहीं उसके अंदर। और हम चाहे तो गुड्स को रीसेल भी कर सकते हैं बेटा, कुछ सिचुएशंस ऐसी क्रिएट होती है जहां पे हम चाहे तो हम गुड्स को रीसेल भी कर सकते हैं, उसके बारे में भी यहाँ पे बात हुई है। फिर से देखिए, अनपेड सेलर का जो राइट है बेटा, अनपेड सेलर का जो राइट है वो तीन चीजों के ऊपर आता है, लीन ऑन गुड्स के ऊपर, स्टॉपिंग ऑफ गुड्स के अंदर और रीसेल ऑफ गुड्स के अंदर। समझ रहे बात को? अनपेड सेलर को जो राइट है उसके पास तीन प्रकार के राइट होते हैं। सबसे पहला लीन ऑफ गुड्स होता है, दूसरा स्टॉपिंग ऑफ गुड्स होता है और तीसरा रीसेल ऑफ गुड्स। ये तीनों प्रकार के राइट्स होते हैं किसके ऊपर? सभी लोग बोलेंगे ये तीनों प्रकार के राइट होते हैं। एक अनपेड सेलर के पास तीनों प्रकार के राइट होते हैं, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। मैं अगर बात करूं आपके साथ, ध्यान दीजिए, समझिए बात को, इससे फिर कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा। क्या फर्क नहीं पड़ता कि अगर समझिए बात को, अगर गुड्स के अंदर की प्रॉपर्टी सामने वाले व्यक्ति के पास चले भी जाती है ना, मतलब मैं क्या कह रहा हूं, मैं आपसे ये कह रहा हूं कि जो भी गुड्स होंगे वो अगर गुड्स की प्रॉपर्टी मान लीजिए ये पर्टिकुलर व्यक्ति के पास भी होती है ना, किसके पास, बायर के पास भी प्रॉपर्टी आ जाती है ना, तो ऐसे सिचुएशन में भी क्या सेलर के राइट फॉरगॉन होते हैं क्या? जी नहीं, सेलर के राइट फॉरगॉन नहीं होते। जो सेलर है ना बेटा, इसके जो राइट्स होते हैं, इसके जो राइट्स होते हैं ना, वो किसी भी हालत में हम लोग कॉम्प्रोमाइज करते हैं क्या? नो कॉम्प्रोमाइज, हाँ, NC, no compromise. इस चीज का आप ध्यान रखना, बिल्कुल भी कुछ भी कॉम्प्रोमाइज नहीं होता है, इस चीज का आप ध्यान में रखते हुए चलिएगा, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाता है, ठीक है। अब आइए एक पर्टिकुलर एक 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 चीजों के ऊपर डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे, एक एक चीजों को समझेंगे, ठीक है। आइएगा, ध्यान दीजिएगा, बढ़िया तरीके से कॉन्सेंट्रेट करना। सबसे पहली वाली चीज कौन सी है? सेलर्स लीन से रिलेटेड सबसे पहली वाली चीज है। कौन सी है? सेलर्स लीन से रिलेटेड सबसे पहली वाली चीज है। आइएगा, ध्यान दीजिएगा, समझिएगा बात को। मैं अगर बात करूं आप लोगों के साथ, सुनना एकदम बढ़िया तरीके से सुनिएगा, ध्यान दीजिएगा मैं जो आपके साथ कह रहा हूं यहाँ पे। पहली वाली चीज सेलर लीन का मतलब क्या होता है, मैं आपको एग्जांपल दूंगा और उसके बाद ही मैं आपको चीजें डिस्कस कर पाऊंगा। देखिए यहाँ पे समझिए बात को, मैं अगर कहूं बेटा मैं आपको फोन बेच रहा हूं, ठीक है, मैं आपको फोन बेच रहा हूं, ध्यान देना, समझना बात को। मैं आपको क्या बेच रहा हूं? मैं आपको फोन बेच रहा हूं, अच्छी तरीके से ध्यान लो ना, फोन लो, है ना, आप इधर साइड खड़े हो, फोन लो मुझसे, और आपको बदले में मुझे क्या देना है? आपको बदले में मुझे पैसे देना है। सीधी सी बात है, आप बदले में मुझे पैसे दोगे। अब समझिएगा बात को, ध्यान दीजिए, आप मुझे पैसे नहीं दे रहे हो, क्या बोला मैंने? आप मुझे पैसे नहीं दे रहे हो, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं क्या कहलाया जाऊंगा? मुझे अनपेड सेलर बोला जाएगा। जल्दी से बोलो ना, मुझे क्या बोला जाएगा? मुझे अनपेड सेलर बोला जाएगा, बराबर, बिल्कुल बराबर सर, आप अनपेड सेलर हुए। अब समझिएगा बात को, अब और गौर फरमाना। अब अगर मैं कहूं कि मैं अगर अनपेड सेलर हूं और ये पर्टिकुलर गुड्स का पोजीशन अगर मेरे पास है, क्या बोल रहा हूं मैं, अगर ये पर्टिकुलर गुड्स का पोजीशन अगर मेरे पास है, किसके पास है ये पर्टिकुलर गुड्स का पोजीशन अगर मेरे पास है, समझिएगा बात को, ध्यान दीजिएगा, तो ऐसे सिचुएशन में मैं इस पर्टिकुलर गुड्स के ऊपर लीन ला सकता हूं। क्या ला सकता हूं? जल्दी से बोलो, लीन। लीन का मतलब होता है इसके ऊपर अपना कब्जा जमाए रख सकता हूं, या इसको अपने क्या बोल सकता हूं, इसको अपने अधिकार में रख सकता हूं। समझ रहे बात को? इसको बोला जाता है लीन करके। मतलब इसका मतलब ये होता है कि मेरी अब कोई जिम्मेवारी नहीं है, क्योंकि आपने मुझे अभी तक पैसा नहीं दिया, तो ऐसे में मेरे पास एक अस्त्र शस्त्र आ जाता है, और वो अस्त्र शस्त्र का क्या नाम होता है कि मैं इस पर्टिकुलर गुड्स के ऊपर लीन एक्सरसाइज कर सकता हूं। समझना बात को, क्या एक्सरसाइज कर सकता हूं?
लीन एक्सरसाइज कर सकता हूं। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। क्या आप इस बात को समझ रहे हैं जो मैं आपके साथ कहने की कोशिश कर रहा हूं, है ना? तो मैं आपके साथ यही कह रहा हूं कि ये पर्टिकुलर गुड्स के ऊपर मैं लीन को एक्सरसाइज कर सकता हूं। क्यों? क्योंकि ये गुड्स अभी भी मेरे कब्जे में है इसलिए। अब देखिए, where the goods have been sold without any stipulation to credit. पहली वाली चीज, एक तो मैंने आपको क्रेडिट पे नहीं, मैंने आपको कैश सेल किया। क्या किया मैंने आपको? मैंने आपको कैश सेल किया। या दूसरा बेटा, मैंने आपको क्रेडिट पे तो दिया लेकिन जो टर्म है ना वो एक्सपायर हो गया। समझना बात को, जितने समय के लिए मैंने आपको दिया था ना वो पर्टिकुलर समय क्या हो गया बेटा, वो पर्टिकुलर समय एक्सपायर हो गया। और तीसरी वाली चीज, जहां पे बायर, जो पर्टिकुलर बायर है वो इंसॉल्वेंट बन जाता है। बायर क्या बन जाता है, समझना बात को, बायर इंसॉल्वेंट बन जाता है। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं चाहूं तो पोजेशन ऑफ गुड्स को क्या मैं अपने पास रख सकता हूं क्या? बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, अगर गुड्स का पोजेशन आपके पास चले गया तो मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन मैं चाहे अगर गुड्स का पोजेशन अभी भी मेरे पास है तो मैं क्या कर सकता हूं, वो पर्टिकुलर चीज के ऊपर लीन को एक्सरसाइज कर सकता हूं। जल्दी से बोलेंगे, मतलब वो पर्टिकुलर गुड्स को मैं आपको नहीं दूंगा, मैं ऐसा कह रहा हूं आपसे ना, वो पर्टिकुलर गुड्स को मैं आपको नहीं दूंगा, ऐसा इस पर्टिकुलर चीज का मतलब होता है। क्या आप ये बात को समझ गए सभी लोग? फटाफट बताएं मुझे, क्या ये चीज को समझे? एकदम माइंड में गया आपके, तोड़ फोड़ के एकदम माइंड में गया ना? चलिए बहुत बढ़िया, आइएगा ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज के ऊपर चलेंगे। अभी सुनना बात को, पार्ट डिलीवरी से रिलेटेड बात करूंगा। कौन सी चीज से रिलेटेड बात कर रहा हूं मैं आपके साथ? पार्ट डिलीवरी से रिलेटेड, पार्ट डिलीवरी, हाँ पार्ट डिलीवरी। आइए ध्यान दीजिए, समझिए बात को। इनका क्या कहना है, मान लीजिए आपको है ना दो पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स, देखिए ये दो रिमोट है ना, मतलब बहुत सारे आपको प्रोडक्ट्स देना था, मैंने आपको ऑलरेडी पार्ट डिलीवरी कर दिया, मैंने आपको ऑलरेडी पार्ट डिलीवरी कर दिया और अभी तक दूसरे पार्ट की डिलीवरी पेंडिंग है और मेरा पैसा भी पेंडिंग है। तो क्या ये जो बचा हुआ पार्ट है, क्या इसके ऊपर मैं लीन को एक्सरसाइज कर सकता हूं क्या? मैं बिल्कुल बिल्कुल एक्सरसाइज कर सकता हूं, ऐसा ये वाला चीज कहता है। मतलब क्या कि आप बिल्कुल लीन को एक्सरसाइज कर सकते हो, भले आपने पार्ट डिलीवरी कर दिया हो सामने वाले व्यक्ति को, लेकिन ऐसे सिचुएशन में भी आप क्या कर सकते हो, ऐसे सिचुएशन में भी आप गुड्स के ऊपर लीन अपना अधिकार, गुड्स के ऊपर अपना अधिकार बनाए रख सकते हो, ऐसा यहां पे बोला गया है, ऐसा यहां पे बोला गया है। समझा आप ये बात को? चलिए बहुत बढ़िया। अब मैं अगर कहूं आपके साथ टर्मिनेशन ऑफ the लीन, मतलब क्या कि कब आप गुड्स के ऊपर लीन को एक्सरसाइज नहीं कर पाओगे। मतलब एक अगर पर्टिकुलर सेलर क्या है बेटा, अगर एक पर्टिकुलर सेलर अनपेड सेलर है, सभी लोग बताना, अगर एक पर्टिकुलर सेलर क्या है, अनपेड सेलर है, तो कब वो अपने गुड्स को टर्मिनेट, मतलब उसकी जो लीन है, मतलब वो जो कब्जा करने का अधिकार है ना, वो कब टर्मिनेट हो जाएगा, उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड यहाँ पे बात हो रही है। अब देखिए यहाँ पे तीन पर्टिकुलर ऐसी चीजें होनी चाहिए, हाँ तीन ऐसी चीजें जहां पे आप लीन एक्सरसाइज अब नहीं कर पाओगे, बस बहुत हुआ, अब आप लीन को एक्सरसाइज नहीं कर पाओगे। ऐसी तीन चीजें हैं बेटा, कौन सी है वो तीन चीजें, आइए देखिएगा यहाँ पे, समझिएगा बात को। When he delivers the goods to the carrier, मतलब क्या किया उसने, देखिए उसने बेटा ट्रांसपोर्टर को, उसने कैरियर को, उसने ट्रांसपोर्टर को गुड्स दे दिया। किसको दे दिया उसने? ट्रांसपोर्टर को गुड्स दे दिया, और उसके ऊपर उसने लीन को एक्सरसाइज नहीं किया, मतलब उसके ऊपर उसने रिजर्व नहीं किया right of disposal of goods. अब ये राइट ऑफ डिस्पोजल का मतलब क्या होता है? गुड्स को तहस नहस करने की ताकत अगर उसने अपने पास नहीं रखा है तो ऐसे सिचुएशन में मैं कहूंगा बेटा राइट ऑफ लीन को वो एक्सरसाइज अब नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके कंट्रोल में गुड्स नहीं है ना। अगर राइट ऑफ डिस्पोजल का सीधा सा मतलब होता है कंट्रोल अपने पास अगर वो गुड्स का रखा है तो वो राइट ऑफ लीन को अभी भी एक्सरसाइज कर पाएगा, लेकिन उसने कोई ट्रांसपोर्टर को गुड्स दे दिया और वो ट्रांसपोर्टर के ऊपर अब मेरा कंट्रोल नहीं है, उसके पास जो गुड्स है उसके ऊपर मेरा कंट्रोल नहीं है, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं बोला गया काम से, समझ रहे बात को, गया काम से मतलब लीन गया काम से। उसके बाद देखिए सेकंड वाली चीज, when the buyer, क्या बोला यहाँ पे, when the buyer या उसका एजेंट, when the buyer या उसका agent lawfully obtains the possession of the goods. क्या करता है बेटा? लॉफुली ऑब्टेन करता है पोजेशन ऑफ गुड्स, मतलब एक बार मेरे पास से पोजेशन भी चले गया तो ऐसे इसमें भी मैं क्या लीन को एक्सरसाइज कर पाऊंगा, क्या नहीं कर पाऊंगा। तीसरी वाली चीज वेवर there of. Waiver का मतलब क्या होता है बेटा, देखिए समझिए बात को, सेलर इतना महान है कि सेलर बोलता है जा जा मेरे को लीन एक्सरसाइज नहीं करना, खुद वेव कर देता है, उसके पास राइट है, उसके पास अधिकार है। लेकिन सेलर देखिए ना, आप सोचिए बात को ध्यान दीजिए, सेलर इतना भयंकर, इतना महान आत्मा कि वो खुद कहता है कि मुझे ऐसे छोटे मोटे काम नहीं करना, मुझे ऐसे वेव के ऊपर कंडीशन, मतलब वेवर कर देता है, खुद के राइट को वेव कर देता है, ऐसा उस चीज का मतलब होता है। समझे आप बात को, क्या आप इस पर्टिकुलर चीज को समझे? उसके बाद एनालिसिस वाला पार्ट है जो अगेन आप तो समझते हो कि वो वाली चीज सेम रिपीट की गई है अलग अलग चीजों के अंदर, है ना, अलग अलग चीजों के अंदर। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, ये टर्मिनेशन ऑफ लीन के अंदर यहाँ पे बोला गया था, यहाँ पे अब देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिए, समझिए बात को, टर्मिनेशन ऑफ लीन कैसा होता है। तो सबसे पहला ही delivers the goods to the carrier या the bailee for the other purpose, और वो without reserving the right of disposal. दूसरा बायर या उसका एजेंट के पास गुड्स आते हैं। तीसरा बेटा seller has waive the condition, और चौथा बाय एस्टॉपल। अब मुझे कभी कभार समझ में नहीं आता है कि इन्होंने एनालिसिस में अलग क्यों लिखने की जरूरत थी। अरे एनालिसिस आप दे रहे हो तो इससे मैच करवाना था ना, जो आपने मेन लॉ लिखा है उससे मैच करवाना था, तुम उससे मैच करवा नहीं रहे, उससे मैच करवा नहीं रहे और तुम फिर वहां पे अलग अलग लिख रहे हो, ये तो गलत बात है ना। अब समझिए एस्टॉपल का क्या मतलब होता है। देखो क्या बोला, by estoppel where the seller so conducts himself that he leads third party to believe that the lien does not exist करके। मतलब क्या, मैं अगर कहूं आपके साथ, समझिए बात को ध्यान दीजिए, ये वाले पॉइंट का ऐसा कहना है कि सेलर तो ऐसा बिहेव करता है, अरे प्रभु आप आइए गुड्स को और लेके जाइए करके, है ना। बायर या कोई थर्ड पर्सन, जिसने बायर ने जिसको सबसेल किया है वो थर्ड व्यक्ति भी, उसके सामने आप ऐसा भोले बनते हो जैसे आपको तो कुछ पता ही नहीं है करके, आप कहते हो ये लीन शब्द का मतलब क्या होता है, मुझे तो स्पेलिंग भी नहीं आती करके, आप ऐसा बिहेव करते हो। एस्टॉपल का मतलब होता है ऐसा बिहेव करना, ऐसा बताना, ऐसा जताना। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं क्या कहता हूं, इस पर्टिकुलर चीज के अंदर क्या आप लीन को एक्सरसाइज करोगे, क्या आप लीन को एक्सरसाइज नहीं करोगे, इस चीज का आप ध्यान रखना। ये चार पॉइंट्स को आप ध्यान रखिएगा जो यहाँ पे बोला गया है। कुछ एक्सेप्शन है, If the unpaid seller of the goods having lien does not lose his right by the reason only that he has obtained a decree for the price of goods करके। अब ये decree for the price of goods क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, ध्यान दो, समझिए बात को। देखिए इसमें क्या मतलब होता है कि अब क्या होता है, कोर्ट में बायर और सेलर का झगड़ा चल रहा है और किसके फेवर में आ जाता है बेटा, किसके फेवर में जजमेंट आ जाता है, सेलर के फेवर में जजमेंट आ जाता है ना, उसके फेवर में, तो उसको डिक्री ऑब्टेन होने वाली है, समझना बात को। मतलब उसको कुछ ना कुछ डैमेज या उसको कुछ ना कुछ पैसा मिलने वाला है, जो भी डैमेज है बेटा उसको हम लोग भरपाई करने वाला है सामने वाला व्यक्ति। अब मात्र ये ऑर्डर आया, अभी तक पैसा आया क्या? पैसा नहीं आया, मात्र ये ऑर्डर आया, इसका मतलब ये नहीं कि वो अपने लीन को छोड़ देगा, है ना। जब तक उसको पैसा, जब तक उसको डिक्री भी पूरा नहीं मिल जाता, जब तक उसको पैसा नहीं मिल जाता पूरा, तब तक क्या वो अपने राइट को छोड़ने वाला है क्या? तब तक वो अपने राइट को नहीं छोड़ने वाला है। इस चीज का आप ध्यान रखना। मतलब मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ ये कहना चाहता हूं, मैं आपके साथ क्या कहना चाहता हूं मैं आपको बताता हूं, ध्यान देना। अरे भैया ये मैं ब्लैंक स्क्रीन को एट टाइम इंपोर्ट कर रहा हूं, ठीक है। हाँ चलिए आइए ध्यान दीजिए। अब आप पूछोगे सर हमसे कह रहे क्या? नहीं, हमसे नहीं कह रहा हूँ, जिससे कह रहा हूँ उसे समझ गया है। चलिए अब ध्यान दीजिए, समझिए बात को जो मैं आपके साथ कह रहा हूँ यहाँ पे, अच्छी तरीके से सुनना बात को। देखिए मैं आपसे कह रहा हूँ क्या कि ये पर्टिकुलर व्यक्ति कौन है बेटा, एक पर्टिकुलर व्यक्ति है बायर करके, और सामने वाला व्यक्ति क्या है, सेलर है, है ना। तो सेलर ने किसको दिया, बायर को गुड्स बेचा, सेलर ने बायर को गुड्स बेचा। और मैं अगर बात करूं बायर सेलर को क्या देने वाला है, बायर सेलर को पैसे देने वाला है। अब सवाल क्या उठता है, समझिए बात को, इनका है ना डिस्प्यूट हो जाता है और ये कहां चले जाते हैं, और ये कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर चले जाते हैं। समझना बात को, ये कहां चले जाते हैं, ये कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर चले आते हैं। अब आप समझिए बात को, ये जो कोर्ट ऑफ लॉ में जाते हैं ना, तो कोर्ट ऑफ लॉ क्या कर सकता है बेटा, सेलर के फेवर में जजमेंट दे सकता है ना। तो मैं कहूंगा सेलर को डिक्री ऑब्टेन हुआ करके। अब ध्यान दीजिए, समझिए, मात्र कोर्ट ऑफ लॉ का ऑर्डर आया, मात्र कोर्ट ऑफ लॉ का ऑर्डर आया, इसका मतलब क्या सेलर अपने राइट को छोड़ दे क्या? मतलब सेलर ने अभी तक जो गुड्स के ऊपर कब्जा जमाए रखा था लीन का, ताकि वो अपने पैसे वापस मांग सके, मात्र क्या वो कब्जा छोड़ देगा क्या? नहीं छोड़ेगा। जब तक ये बायर उसको लीन का भी नहीं दे देता है, जो भी डिसीजन लिया होगा कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा, अगर वो भी चीज नहीं दी जाती है ना, तब तक तो बेटा भूल ही जाओ, तब तक तो भूल ही जाओ कि यहाँ पे लीन छूटने वाला है करके सेलर का, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। क्या आप ये बात को समझे? कम ऑन एवरीवन, क्या आप ये बात को समझे? यस। अब मैं आपके साथ बात करूंगा नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड, और वो सेकंड होता है right of stoppage and transit. कौन सा? Right of stoppage and transit करके क्या होता है right of stoppage and transit का मतलब, आइए मैं आपको बतवाता हूं, ध्यान देना, समझेंगे बात को। Right of stoppage and transit की अगर मैं बात करूं, सेक्शन नंबर कौन सा आता है, सेक्शन नंबर 50 इसके अंदर आपको देखना पड़ने वाला है। सेक्शन नंबर 50 का क्या कहना है, बहुत जबरदस्त चीज का कहना है बेटा कि अगर यहाँ पे क्या बोला, देखो मैं अगर बात करूं ये पर्टिकुलर व्यक्ति कौन है, ये पर्टिकुलर व्यक्ति सेलर है, और ये पर्टिकुलर व्यक्ति कौन है बेटा, बायर है, है ना। समझिए बात को, ध्यान दीजिए। मैंने क्या किया, मेरे पास गुड्स का पोजीशन नहीं है, मैंने गुड्स बेटा किसको दे दिया, मैंने गुड्स ट्रांसपोर्टर को दे दिया। समझिए बात को, मैंने गुड्स ट्रांसपोर्टर को दे दिया और ट्रांसपोर्टर जा रहा है, और ट्रांसपोर्टर जा रहा है उतने में, और मैं अभी भी क्या हूं, समझिए बात को, मैं अभी भी अनपेड सेलर हूं। मैं मतलब कौन, यहां पे सेलर की बात हो रही है, मैं अभी भी अनपेड सेलर हूं।
इतने में खबर उड़ती उड़ती ये आती है, क्या आती है सर? इतनी खबर उड़ती आती है कि ये जो बायर है ना, ये बायर क्या हो चुका है, ये बायर इंसॉल्वेंट हो चुका है। कम ऑन एवरीवन, ये पर्टिकुलर बायर क्या हो चुका है, ये पर्टिकुलर बायर इंसॉल्वेंट हो चुका है। अब आप समझिएगा बात को क्या कह रहा हूं मैं। अब मैं आपको एक बात बताऊं, ये पर्टिकुलर व्यक्ति ड्राइवर को फोन करता है, हेलो नत्थूराम, समझिए बात को, ध्यान दीजिए, गाड़ी को पलटा लो, है ना, तो गाड़ी को पलटा लिया जाता है। देखिए क्या कट मारा है आप देखिए, यहाँ पे गाड़ी को पलटा लिया गया, तो इस चीज को क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है स्टॉपेज इन ट्रांजिट करके। मतलब गुड्स क्या हो रहे थे बेटा, आपको लगता नहीं कि गुड्स ट्रांजिट में थे, है ना, गुड्स ट्रांजिट में थे, आप समझिए बात को। और तुरंत ड्राइवर ने उसको यू टर्न मारा, तो मैं क्या कहूंगा, आप समझिए बात को, ध्यान दीजिए, इस पर्टिकुलर चीज को बोला जाता है राइट, कौन सा, राइट ऑफ। आप समझ नहीं रहे बात को, ध्यान रखना, इस पर्टिकुलर चीज को क्या बोला जाता है, right of stoppage in transit. इसके अंदर दो मुख्य कंडीशन, एक होती है कि यहाँ पे बायर, सॉरी यहाँ पे जो सेलर है ये अनपेड है और जो बायर है वो इंसॉल्वेंट होता है। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं ये पर्टिकुलर गुड्स को जब वापस बुला लेता हूं ना, तो इस चीज को बोला जाता है right of stoppage in transit करके। क्या बोला जाता है, right of stoppage in transit करके, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है। चलिए आइए देखिए, समझिए बात को। देखो यहाँ पे लिखा गया है the buyer of the goods become insolvent, the unpaid seller who has parted with the possession, parted मतलब उसके पास से पोजेशन गुड्स का चले गया, as long as they are in the course of transit, लेकिन अभी भी गुड्स मूविंग वाले कंडीशन में, अभी भी गुड्स ट्रांजिट वाले कंडीशन में है, तो he may retain them until the paid और tendered price of the goods करके। मतलब क्या, जब तक सामने वाला व्यक्ति मुझे पैसा नहीं देता, जब तक सामने वाला व्यक्ति मुझे गुड्स नहीं देता, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर क्या मैं उसको रोक सकता हूं क्या वो पैसा? कम ऑन एवरीवन, क्या मैं वो पर्टिकुलर चीज को रोक सकता हूं क्या? यस, मैं उस पर्टिकुलर चीज के ऊपर बिल्कुल बिल्कुल फिर से रीगेन कर सकता हूं उसके ऊपर का कब्जा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। अब मैं अगर कहूँ आपके साथ, समझिएगा बात को, ध्यान दीजिएगा। अब मैं अगर कहूँ आपके साथ ड्यूरेशन ऑफ ट्रांजिट कौन सा बनता है, तो ड्यूरेशन ऑफ ट्रांजिट में यहाँ पे इनका कहना है, देखिए यहाँ पे goods are deemed to be in the course of transit when they are delivered to the carrier, जब आपने कैरियर को डिलीवर किया है, और the bailee for the purpose of transmission until the buyer या एजेंट टेक्स the delivery करके, मतलब जब तक बायर के पोजीशन में नहीं आता तब तक वो ट्रांजिट में। सर कहना क्या चाहते हो कि ये वाला पर्टिकुलर जो ट्रक निकला है बेटा, ये पर्टिकुलर ट्रक जब तक बायर के पास नहीं पहुंचता ना, जब तक वो बायर के पास नहीं पहुंचता, इस पर्टिकुलर चीज को इन ट्रांजिट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इस पर्टिकुलर चीज को इन ट्रांजिट बोला जाता है। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। अब मैं अगर कहूं आपके साथ, फिर देखिए यहाँ पे सेकंड वाली चीज, if the buyer या एजेंट अगर वो ऑब्टेन करता है डिलीवरी, मतलब मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर बायर या उसका कोई भी एजेंट ना, सुनिए बात को, बायर या उसका कोई भी एजेंट अगर डिलीवरी को ऑब्टेन कर लेता है, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर अगर मैं फिर से कहूंगा कि यहाँ पे आपकी जो स्टॉपेज इन, यहाँ पे मतलब आपका जो इन ट्रांजिट है वो खत्म हो जाएगा, तो क्या right of stoppage in transit को आप एक्सरसाइज कर पाओगे क्या? आप नहीं कर पाओगे। मतलब मैं यहां पे ये कहना चाहता हूं, देखिए कि यहां पे मान लीजिए ये पर्टिकुलर पोजीशन के ऊपर, सुनना बात को ध्यान रखना, ये पर्टिकुलर पोजीशन के ऊपर क्या होता है, ये पर्टिकुलर पोजीशन के ऊपर बायर बेटा गुड्स को ले लेता है ना, बायर के कंट्रोल में गुड्स आ जाते हैं। इतना ऐसा लिखूंगा तो हो गया, बायर के कंट्रोल में गुड्स आ जाते हैं, बायर के कंट्रोल में, है ना। तो अब समझिए बात को, मैं क्या कहूंगा, यहाँ पे आपका ट्रांजिट खत्म हुआ, यहाँ पे आपका ट्रांजिट हुआ खत्म, यहाँ पे आपका ट्रांजिट खत्म हुआ। समझिए आप बात को, क्या आप इस बात को समझ रहे हो? कम ऑन एवरीवन, क्या आप इस बात को समझ रहे हैं? Yes sir. अब देखिए थर्ड वाली चीज देखिए, if after the arrival of goods at the appointed date, एक बार जो भी आपने प्लेस डिसाइड किया था, आपने जो भी पर्टिकुलर प्लेस डिसाइड किया था ना, अपॉइंटेड डेस्टिनेशन है ना, अपॉइंटेड डेस्टिनेशन, मान लीजिए आपने बोला था गुड्स को जुहू बीच पे लाना करके, तो हमने कहां पे ला के रखे, हमने जुहू बीच के ऊपर ला के रखे। समझ रहे बात को, अब ध्यान रखना, Juhu beach. The carrier and the other bailee acknowledges to the buyer, और वो बायर को फोन करके क्या बोलता है, समझो बात को, कि मैं अब गुड्स, मैं तुम्हारे अपॉइंटेड डेस्टिनेशन के ऊपर, रुको ना, मेरे पास असली फोन भी है, मैं अगर बात करूं, मैं ना तुम्हारे, देखो बायर को मैं क्या कह रहा हूं, मैं बायर, आप फोन उठाओ ना, मैं बायर को कह रहा हूं कि अब ये गुड्स आपके अपॉइंटेड डेस्टिनेशन पे आ गए। अब यहाँ पे सेलर की जिम्मेवारी खत्म हुई, अब ये गुड्स को मैं आपके बिहाफ में होल्ड करता हूं। समझ रहे बात को, ये गुड्स को मैं आपके बिहाफ में होल्ड करता हूं। अगर ऐसा किसने बोला बेटा, समझे बात को, ऐसा कैरियर ने बोला बायर को, ऐसा कैरियर ने बोला बायर को, तो मैं क्या कहूंगा, समझना बात को, मैं इस पर्टिकुलर चीज को कहूंगा कि इन ट्रांजिट आपका एंड हो जाता है, यहाँ पे ट्रांजिट खत्म हो जाता है आपका, transit comes to an end करके। क्या आप ये बात को समझ रहे हैं? Transit comes to an end करके इस पर्टिकुलर चीज का आप ध्यान रखिएगा। इस पर्टिकुलर चीज को क्या बोला जाता है, कम ऑन एवरीवन, कि ट्रांजिट आपका यहाँ पे खत्म हो जाता है। क्या हो जाता है, यहाँ पे आपका ट्रांजिट खत्म हो जाता है। क्या आप ये बात को समझे? सभी लोग बोलो, क्या आप ये बात को समझे? कूल है, एब्सोल्युटली कूल है सर, इससे बेहतरीन तो कभी जमा ही नहीं है ना। चलिए मैं अगर बात करूं आपके साथ, अब देखिए क्या बोला गया है यहाँ पे फोर्थ वाला point, where if the goods are rejected by the buyer and the carrier और the other bailee continues to be the possession of them, then the transit is not deemed to be at an end even if the seller has refused to receive them करके। मतलब देखिए क्या बोला है, समझो, बायर ने गुड्स भेजा किसके लिए, सॉरी सेलर ने गुड्स भेजा किसके लिए, बायर के लिए। बायर ने गुड्स को रिजेक्ट किया, ओ हो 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 हो, बायर ने गुड्स को रिजेक्ट किया और सेलर भी कहता मैं भी गुड्स को वापस नहीं लेता, जा तूने बुलाया था ना, मैं भी गुड्स को वापस नहीं लेता। लेकिन अभी भी क्या ये इन ट्रांजिट माना जाता है क्या? हाँ, अभी भी ये इन ट्रांजिट माना जाता है। मतलब सर आप कहना क्या चाहते हो? मैं कहना ये चाहता हूं बेटा, बायर ने और सेलर के बीच में ये हुआ, सेलर ने गुड्स को भेजा, बायर इसको रिजेक्ट कर देता है, वो इधर घुमा, सेलर कहता है देख तू आना मत, मैं तो गुड्स को एक्सेप्ट नहीं कर रहा हूं करके। तो ये वाले, अब बेटा ये तो धर्म संकट में फंस गया ना, जो कैरियर, आप समझिए ना बात को, जो ट्रक वाला है वो तो धर्म संकट में पड़ गया, मैं करूं तो करूं क्या, बोलूं तो बोलूं क्या करके। तो ऐसे इसमें फिर भी मैं क्या कहूंगा कि ये इन ट्रांजिट गुड्स माने जाते हैं। सभी लोग बोलेंगे ये क्या माने जाते हैं बेटा, ये इन ट्रांजिट गुड्स माने जाते हैं। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। क्या आप ये बात को समझे? यस। फिर देखिए क्या बोला गया, when the goods are delivered to a ship chartered by the buyer, मतलब ऐसी शिप बेटा जो बायर ने हायर करके रखा है, तो ऐसे इसमें मैं कहूंगा कि आपके पास बायर का पोजीशन चले गया, मतलब बायर के पास अपना पोजीशन चले गया, आप लीन विन को अब एक्सरसाइज नहीं कर सकते, अब आप लीन विन को एक्सरसाइज नहीं कर सकते, इस चीज का आप ध्यान रखना। फिर 6 में बोला गया where the carrier और the other bailee, where the carrier और other bailee wrongfully Refuses the deliver goods to the buyer और या agent in that behalf the transit is deemed to an end करके। मतलब ट्रांसपोर्टर के गलती के कारण अगर बायर को गुड्स की डिलीवरी नहीं मिलती है तो ऐसे इसमें इन ट्रांजिट नहीं माने जाते, मतलब सेलर अपना अधिकार नहीं जता सकता है, यहाँ पे बायर का अधिकार आ जाता है क्योंकि गलत तरीके से गलती से रिजेक्ट हुआ था बेटा बायर के द्वारा गुड्स, इस चीज का ध्यान रखना। फिर यहाँ पे सेवेंथ वाले पॉइंट में बोला गया जहां पे पार्ट डिलीवरी दे दिया है आपने बायर या एजेंट को तो remainder of the goods may be stopped in transit करके। मतलब क्या, वही वाली बात जो आपका लीन के ऊपर था कि अगर पार्ट डिलीवरी गुड्स होता है तो एक डिलीवर आपने कर दिया, लेकिन दूसरे पार्ट के ऊपर क्या आप अपना अधिकार जमा सकते हो क्या? आप बिल्कुल बिल्कुल अपना अधिकार जमा सकते हो, इस चीज का आप ध्यान रखना, इस चीज का आप ध्यान रखना जो यहाँ पे बोला गया है, समझे आप बात को, जो यहाँ पे बोला गया है ऐसा यहाँ पे बोला जाता है। आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बता दूं बेटा कि आप सभी लोगों के लिए आरटीपी, एमटीपी और पीवाईक्यू बैच आ रही है आपकी अपनी बाहुबली टीम लेके, और ये कब से होने वाली है? ये 18 अप्रैल से चालू होने वाली है 31 मई तक, है ना। 31 मई तक ये इसका टाइम टेबल होगा जहां पे 4 दिन आपके साथ आरटीपी, एमटीपी को किया जाएगा, 3 दिन आपको सेल्फ स्टडी के लिए छोड़ा गया है, ये उसका टाइम टेबल है। यूजुअली आपके 4 बजे तक बाकी दिन आपकी क्लासेस मतलब कंप्लीट हो जाएंगी वेडनेसडे और थर्सडे। बस एक ही दिन ऐसा होगा जहां पे आपकी जो क्लासेस है वो चलेंगी 7:30 बजे तक, ठीक है। 6:30 से 7:30 बजे तक मैं क्लास लूंगा। कहाँ पे, कब कब, मंडे और ट्यूसडे को मैं क्लासेस लूंगा, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, है ना। 7:30 तक मैं क्लासेस लूंगा, 6:30 से 7:30 शाम को, सुबह की बात नहीं हो रही है, है ना। हाँ, यहाँ पे AM दिख रहा है लेकिन वो उसे आप PM समझना, लेकिन उसे आप PM समझना, ठीक है। तो ये क्लासेस होने वाली है, बहुत ही बढ़िया टाइम टेबल आप लोगों के लिए बना के रखा है यार, डेफिनेटली यूज कीजिएगा कोड IG sir और unacademy का सब्सक्रिप्शन लीजिएगा, बहुत जबरदस्त बैच होती है। इसके अंदर हम लोग सारे ICAI के जितने भी कवर होते हैं रिसोर्सेज, पूरे पूरे रिसोर्सेज को हम लोग कवर करने की कोशिश करते हैं। Come on back to the square one. अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, ध्यान दीजिए, समझिए बात को, how the stoppage in transit is affected करके। सीधी सी बात है बेटा, यहाँ पे क्या होगा कि अनपेड सेलर में exercise the right of stoppage in transit either by taking the actual possession of goods और by giving notice of his claim to the carrier करके। मतलब क्या बोला गया, एक तो मैं एक्चुअल में फिर से पोजीशन ले लूं, सुनिए बात को ध्यान दीजिए, पहली वाली चीज, एक तो मैं एक्चुअल में सही में पूरा पोजीशन ले लूं अपने पास गुड्स का, मतलब क्या कि मेरे गुड्स जा चुके हैं, मैं गुड्स को वापस बुला लेता हूं और अब समझिए बात को, वापस मैं पोजीशन ले लेता हूं, मेरे जो गुड्स है ना, मेरे जो गुड्स है वो जा चुके हैं ना, देखो चले गए गुड्स, दिख रहे हैं आपको गुड्स नहीं दिख रहे, लेकिन मैं अब उसका वापस से पोजीशन ले लूं तो इस पर्टिकुलर चीज को क्या कहता हूं मैं, रीपोजिशन लेना है ना, रीपोजिशन करना। तो यहां पे वही बोला गया है कि आपने एक्चुअल पोजीशन वापस ले लिया या आपने नोटिस दिया कैरियर को जो गुड्स को ट्रांसपोर्ट कर रहा है कि तुम गुड्स को मेरे भी आप में होल्ड करोगे और तभी दोगे बायर को जब मैं कहूंगा। मतलब मेरे जब तक मैं डायरेक्शन ना दूं, जब तक मैं डायरेक्शन ना दूं, समझना बात को, तब तक तुम क्या कुछ करोगे क्या, तब तक तुम कुछ नहीं करोगे, तब तक तुम बायर के साथ, मतलब आप बायर को गुड्स भी नहीं दोगे, समझ रहे बात को, ध्यान रखना, तब तक तुम बायर को गुड्स भी नहीं दोगे, ऐसा यहाँ पे बोला गया। मतलब मेरे डायरेक्शन के ऊपर गुड्स होना चाहिए, इस चीज का आप ध्यान रखना जो यहाँ पे बोला गया है। क्या आप ये बात को समझे? कम ऑन एवरीवन, आप क्या ये पर्टिकुलर बात को समझे? सभी लोग बोलिए मुझे, है ना, सभी लोग बोलेंगे मुझे यस। चलिए आइए ध्यान दीजिए। अब मैं अगर कहूँ आपके साथ ध्यान दीजिएगा दूसरे पर्टिकुलर चीज के ऊपर, यहाँ पे क्या बोला गया है, देखो यहाँ पे बोला गया है when the notice of stoppage in transit करके is given to the seller, is given by the seller to the carrier or the other bailee in the possession of the goods, he shall redeliver the goods according to the direction of the seller करके। मतलब अगर मैंने सामने वाले व्यक्ति को कह दिया बेटा, मैंने सामने वाले व्यक्ति को क्या कहा कि यार तुम वो जो गुड्स है ना वो गुड्स को मुझे रिटर्न करो, या मैंने उसको स्टॉपेज इन ट्रांजिट के बारे में बता दिया, तो ऐसे इसमें उसको गुड्स को मुझे वापस रीडिलीवर करना ही होगा, कुछ भी हो जाए वो गुड्स को क्या करेगा, मुझे रीडिलीवर करेगा। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, है ना, वो मुझे क्या करेगा, वो मुझे गुड्स को रीडिलीवर करेगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। अब यहाँ पे वही वाली बात थी, हमने पूरी पूरी चीजें समझी थी। अब ये एनालिसिस वगैरह का लंबा वाला पार्ट है बेटा जो अपन ने ऑलरेडी पढ़ चुका है। अब मैं आऊंगा सीधा सीधा distinction between the right of lien और right of stoppage and transit से रिलेटेड, क्या कि दोनों के बीच में आखिर क्या क्या डिफरेंस है, उस पर्टिकुलर चीज के बारे में बात करेंगे। लेक्चर को लाइक करते हुए चलना अगर आपको सारी सारी चीजें ध्यान में आ रही है, सारी सारी चीजें अगर आपको समझ रही है तो फटाफट, ठीक है। अब आइए ध्यान दीजिए, अब मैं अगर बात करूँ आपके साथ, अब आएंगे नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज के ऊपर, distinction between the right of lien and right of stoppage and transit, दोनों के बीच में आखिर अंतर क्या है। उससे पहले मैं पानी पी लेता हूं और आप भी पानी पी लीजिए। अच्छा, <clears throat> आपने एक चीज नोटिस की होगी कि जो भी हमारी क्लास चल रही है उसके लाइव चैट के अंदर एक लिंक पिन है बेटा, वो लिंक में मास्टर रिवीजन सेशन होने वाला है हमारा यूनिट 3 का। मतलब क्या, जहाँ पे एक ही दिन के अंदर हम पूरा यूनिट 3 को कंप्लीट कर देंगे, वो पर्टिकुलर चीज का मास्टर सेशन मैंने आप लोगों के लिए रखा हुआ है ना। तो ये कब होने वाला है, ये कल शाम में 5 बजे होने वाला है, आज नहीं, ये कल शाम में 5 बजे होने वाला है। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, तो जरूर से सभी लोग अटेंड करेंगे। आज शाम में 5 बजे सोगा का राइटिंग प्रैक्टिस होने वाला है जो हम लोग स्पेशल क्लास के ऊपर करेंगे। कल सुबह हमारा राइटिंग प्रैक्टिस होगा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का। कल परसों आने वाले 3 दिन अब राइटिंग प्रैक्टिस सेशन है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। मतलब कौन सा, वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे और सैटरडे को तो आप सभी लोग जानते हो कि स्पेशल 26 से हम लोग आगाज करने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, समझिए बात को, नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज के ऊपर चलेंगे। देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, दोनों के बीच के डिस्टिंक्शन की बात की गई है। अच्छा, मैं आप लोगों को एक चीज बताना चाहता हूँ, आप लोग कोई, आप में से कोई कह रहा था सर बीसीआर के लेक्चर्स का कैसा है करके, तो मैं आपको कहूँ अगर आपको बीसीआर के लेक्चर्स देखना है तो bit.ly/igsirlive, आप ये अरे हो चालू, ओफो। तो ऐसे इसमें आप समझिए बात को, ध्यान दीजिए। तो ऐसे ऐसे इसमें, ऐसे इसमें क्या आप ये कर सकते हैं क्या? बिल्कुल बिल्कुल आप कर सकते हैं, समझिए बात को, ध्यान दीजिए। मैं अगर कहूँ आपके साथ, देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, डिस्टिंक्शन बिटवीन the, हुआ क्या कनेक्शन? नहीं हुआ। चलो मैं अगर कहूँ बेटा आप लोगों के साथ, समझिए बात को, ध्यान दीजिए, अलग है, अलग मजा के रखा है, समझिए बात को। अगर मैं कहूँ आपके साथ यहाँ पे देखिए essence of the right of lien से रिलेटेड बात करूंगा। जो राइट ऑफ लीन है ना, ये राइट ऑफ लीन के अंदर समझिए आप बात को, ध्यान दीजिए। राइट ऑफ लीन के अंदर क्या होता है कि गुड्स का पोजेशन अपने पास ही होता है, अपन गुड्स के पोजेशन को क्या करते हैं, रिटेन करते हैं। समझिए बात को, अपन गुड्स के पोजेशन को क्या करते हैं, कम ऑन एवरीवन, अपन गुड्स के पोजेशन को, समझिए बात को, ध्यान दीजिए, अपन इस पर्टिकुलर चीज को रिटेन करते हैं। रिटेन का मतलब क्या होता है, पोजेशन अपने पास ही है, अपन उसको अपने पास ही रखते हैं, तो उस चीज को रिटेन बोला जाता है। और रीगेन पोजीशन का मतलब क्या होता है, गुड्स बेटा पोजीशन से जा चुके हैं और वो पोजीशन वापस लेना, वो पोजीशन वापस लेना, उस पर्टिकुलर चीज को बोला जाता है रीगेन पोजीशन। क्या बोला जाता है, समझना बात को, रीगेन पोजीशन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, रीगेन पोजीशन, समझे बात को। यस, नेक्स्ट वाली चीज के ऊपर आएंगे, ध्यान देना यहाँ पे, seller should be in the possession. क्या बोला यहाँ पे, ध्यान दो। सेकंड वाली चीज के अंदर राइट ऑफ लीन के अंदर क्या होता है, seller should be in the possession of goods under the lien करके, सेलर के पास पोजीशन होता है, लेकिन स्टॉपेज इन ट्रांजिट के अंदर बेटा गुड्स कहां जाने चाहिए, गुड्स अलग होने चाहिए सेलर से। और यहाँ पे पोजीशन किसके पास होता है, कैरियर के पास होता है, या उसके बाद buyer has not acquired the possession करके, मतलब क्या, और बायर को अब तक गुड्स नहीं मिले और बायर इंसॉल्वेंट भी हुआ है। इन तीनों कंडीशंस का यहाँ पे सहारा लेना होता है। मतलब पहले वाले केस में तो आपके पास ही पोजीशन है, लेकिन अगर आपको मतलब ये करना है, आपको स्टॉपेज एंड ट्रांजिट करना है, तो आपके पास पोजीशन नहीं होना चाहिए। दूसरी वाली चीज बेटा, पोजीशन कैरियर वाले के पास होना चाहिए, मतलब ट्रांसपोर्टर के पास होना चाहिए, और buyer has not acquired the goods करके, क्या बोला यहाँ पे कि बायर के पास अभी तक गुड्स नहीं पहुंचे हैं, ऐसी वाली चीज होनी चाहिए। फिर यहाँ पे राइट ऑफ लीन जो है ना बेटा, जो राइट ऑफ लीन है, it can be exercise even and the buyer is not insolvent. मतलब लीन को आपके लीन के लिए केवल और केवल एक चीज ट्रिगर होती है, वो है अनपेड सेलर, वो है केवल और केवल अनपेड सेलर। लेकिन अगर आपको स्टॉपेज इन ट्रांजिट करवाना है, अगर आपको रोकना है राह चलते हुए गाड़ी को अगर आप रोकना चाहते हो, तो ऐसे इसमें बायर को इंसॉल्वेंट कराना बहुत अति आवश्यक है बेटा। बायर को यहाँ पे इंसॉल्वेंट कराना अति अति आवश्यक है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, है ना। ऐसा यहाँ पे बोला गया है। मतलब मैं आपके साथ ये चीज कहने की कोशिश कर रहा हूं कि जो आपका जो गुड्स के ऊपर लीन आप करना चाहते हो, तो आप केवल और केवल अगर अनपेड भी रहते हो ना, अनपेड भी रहते हो तो भी सारी चीजें चल जाती है। लेकिन right of stoppage in transit के अंदर ऐसा है क्या? ऐसा नहीं है। वहां पे तो बेटा सामने वाले व्यक्ति का इंसॉल्वेंट होना अति आवश्यक है, तब जाके चीजें बनती है। फिर उसके बाद right of stoppage and transit begins when the right of lien ends. Obvious सी बात है, मेरे पास से जब पोजेशन जाएगा वहीं से तो बेटा right of stoppage and transit आएगा, वहीं से तो right of stoppage and transit आएगा ना, आप खुद बताइए मुझे, है ना।
तो ये वाली चीज इसके अंदर हो जाती है। अब मैं आपके साथ बात करूंगा इफेक्ट ऑफ अ सबसेल या प्लेज बाय the buyer करके। मतलब यहाँ पे बात ये होती है, समझिए बात को ध्यान दीजिए, यहाँ पे सीधी सी बात ये हो जाती है बेटा कि मैंने मतलब कौन, मैं अगर बात करूं आपके साथ, समझिए बात को, सेलर ने बेटा गुड्स बेचे है किसको, बायर को, और बायर ने इसको क्या किया, बायर ने इसको सब बायर को बेचे, बायर ने इसको सब बायर को बेचा है ना, सेलर ने बायर को बेचा, बायर ने सब बायर को बेचा। तो सवाल ये उठता है कि क्या इसको वैलिड टाइटल मिलेगा या नहीं मिलेगा, उस पर्टिकुलर चीज के बारे में बात कर रहे हैं, क्या उसको वैलिड टाइटल मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो क्या बोला है, this is based on the principle that second buyer can not stand in a better position than the seller करके। सीधी सी बात है, जब मैंने वैलिड टाइटल इसी को नहीं दिया, मतलब हमारे बायर को ही नहीं दिया, तो सब बायर को कैसे वैलिड टाइटल मिल सकता है यार, नहीं मिल सकता है। समझिए बात को ध्यान दीजिए, सब बायर को वैलिड टाइटल नहीं मिल सकता है, समझे आप बात को। चलिए बहुत बढ़िया, अब नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज के ऊपर आएंगे। अब यहाँ पे जो बोला गया है क्या कि the right of stoppage and transit is defected by the transfer of document of title, pledges of goods और sub buyer in a good faith और फॉर the good consideration. सीधी सी बात यह है बेटा कि आपका जो स्टॉपेज है, राइट ऑफ स्टॉपेज है, ये डिफीट हो जाता है, ये डिफीट हो जाता है कौन सी वाली चीज से, कि अगर जो document of title of goods है ना, ये अगर बायर के पास पहुंच जाता है ना, ये अगर बायर के पास पहुंच जाता है तो ऐसे सिचुएशन के अंदर वो वाली चीज भी डिफीट हो जाती है। अब मैं एक्सेप्शन से रिलेटेड बात करूंगा। सर ये एक्सेप्शन कौन सा है, समझिए बात को ध्यान दीजिए। ये एक्सेप्शन वो है बेटा कौन से चीज के, सुनिए, सुनना बात को ध्यान रखना। ये एक्सेप्शंस में आप पूरी पूरी चीजें देखने वाले हो कि कहां पे, मतलब when the seller assented to sale, मतलब क्या कि जहां पे मान लीजिए सब सेल हुआ है, सब सेल हुआ है तो वैलिड टाइटल नहीं जाता है सब बायर के पास। सब बायर की बात हो रही है, ये वाला सब बायर जो यहाँ पे मैंने बनाया था, है ना, ये बायर था, ये सेलर था, तो सेलर ने बायर को गुड्स बेचा है और बायर ने सब सेल कर दिया, तो सब बायर कहूंगा मैं उस चीज को। तो सब बायर के पास कब वैलिड टाइटल जाता है उसके बारे में ये बात कर रहा है कि जब सेलर ऐसे ट्रांजैक्शन को असेंट दे देता है। असेंट का मतलब क्या होता है, अप्रूवल दे देता है, समझना बात को। जब सेलर दे देता है अप्रूवल की ठीक है जाओ सेल करो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, या जाओ मॉर्गेज करो या किसी भी प्रकार से डिस्पोज करो हमें कोई दिक्कत नहीं है, तो ऐसे सिचुएशन में ये आता है एक्सेप्शन ऊपर वाले चीज का। ऊपर वाले चीज का क्या आता है, समझना बात को ध्यान रखना, है ना। तो आप इस चीज का ध्यान रखो कि अप्रूवल होना चाहिए करके, बस इस चीज को समझना। सेकंड वाले चीज के अंदर देखिए क्या बोला गया, सेकंड एक्सेप्शन में कौन सी वाली चीज है। अब देखो यहाँ पे, when the document of title to the goods has been transferred to buyer and the buyer transfers the documents to the person who has bought the goods in a good faith, मतलब ये सब बायर के बारे में बात कर रहा है, है ना। मतलब सब बायर ने गुड्स को खरीदा है या डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल सब बायर के पास आ चुके हैं। देखो बायर के पास डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल आए, उसने गुड्स को बेचा तो उसने डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल को किसी और व्यक्ति को दे दिया। जैसे रेलवे रिसीट होता है डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल, आपके है ना, अपन ने पढ़ा था शुरुआत में यूनिट नंबर 1 में, बहुत सारे डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल होते हैं। तो उसने क्या किया है, समझना बात को ध्यान रखना, उसने आगे प्रोसीड कर दिया है ना, उसने क्या कर दिया बेटा, उसने आगे प्रोसीड कर दिया, इस चीज का आप ध्यान रखना। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं क्या कहूंगा, ऐसे सिचुएशन के अंदर यहाँ पे ये बोला जाता है कि यहाँ पे सीधी सी बात ये बोला जाता है कि सामने वाले व्यक्ति को वैलिड टाइटल मिलता है, मतलब सब बायर को वैलिड टाइटल मिलता है, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है। जैसे देखो, लेकिन वो कौन से कौन से स्टिपुलेशन को आपको फॉलो करते हुए चलना होगा, इस चीज का ध्यान रखना। सबसे पहली वाली चीज के रिलेटेड अगर मैं बात करूं आपके साथ, तो यहाँ पे बोला गया है क्या, यहाँ पे बोला गया बेटा if the last mention transfer is by way of the sale या राइट ऑफ लीन या stoppage in transit is defeated. समझना बात को, है ना, मतलब आपने स्टॉपेज इन ट्रांजिट को डिफीट किया। दूसरा, if the last mention transfer is by way of the pledge, unpaid sellers right of lien और the stoppage can only be exercise subject to the rights of the pledgee करके। राइट्स ऑफ प्लेजी का मतलब क्या होता है, समझो बात को, जिस पर्टिकुलर व्यक्ति को गुड्स आपने प्लेज किया है, लास्ट मेंशन ट्रांजेक्शन मतलब सब बायर वाले की बात हो रही है, ये वाले ट्रांजेक्शन की बात हो रही है ना, कि यहाँ पे जो लास्ट मेंशन ट्रांजैक्शन है वो कौन से नेचर का हुआ है, उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड यहाँ पे बात की गई है, ठीक है, कि वो अगर वो सेल के नेचर का है तो राइट ऑफ आपका लीन और स्टॉपेज इन ट्रांजिट डिफीट हो चुका है। अगर वो मॉर्गेज का नेचर का है तो अगेन आपके पास जो भी राइट है वो पर्टिकुलर राइट को आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते हो, क्योंकि आपसे एसेंट लिया था यार, आपसे अप्रूवल लिया था उस पर्टिकुलर चीज का, तो ऐसे इसमें मैं कैसे डिफीट कर सकता हूं वो पर्टिकुलर चीज को, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। आइएगा ध्यान दीजिएगा, इस पर्टिकुलर चीज को देखते हैं। लेकिन उससे पहले एक काम करते हैं, आज के सेशन को यही स्टॉप करते हैं यार, आज थोड़ा ठीक नहीं लग रही है तबीयत वगैरह भी, तो वैसे इसमें आज के सेशन को यही कंप्लीट करते हैं हम लोग, यही रोकते हैं आज के सेशन को। आज का काफ़ी छोटा सेशन हुआ हमारा, मेरे हिसाब से 30-40 मिनट का ही हुआ होगा सेशन, है ना। तो ऐसे इसमें बट आज के इसको स्टॉप करता हूँ और इसको यूनिट 4 को मैं एक और सेशन रखवा देता हूँ आजकल में, तो उसमें यूनिट 4 को मैं आपको कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है। तब तक के लिए यार thank you so much once again. जाने से पहले बस इतना कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक unacademy का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप बिल्कुल बिल्कुल unacademy का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और unacademy का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप केवल और केवल इस कोड का आप स्कैन कीजिएगा। आप unacademy के ऊपर स्ट्रक्चर्ड तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो प्लस या आइकॉनिक आपको दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन लेना होता है। प्लस के अंदर आपको live class, weekly test, unlimited access और स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलते हैं। सेम चीज़ें आइकॉनिक में, उसके अलावा personal guidance, study planner, study material, expert guidance, test analysis मिल जाता है। जब भी आप unacademy का कोई भी सब्सक्रिप्शन ले, आप डेफिनेटली आईजी सर के कोड का इस्तेमाल कीजिएगा। आप unacademy का कॉम्बैट भी दे सकते हैं बेटा यहाँ पे, और जो unacademy का कॉम्बैट होता है ये एवरी संडे होता है। एंड अगेन आप यहाँ पे आईजी सर के कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉलो कीजिए मुझे unacademy के लर्निंग ऐप के ऊपर। Thank you so much once again, bye bye, take care. अपना और अपनों का ध्यान रखिए। शाम के सेशन में हम लोग मिलेंगे राइटिंग प्रैक्टिस के अंदर। इन केस अगर अच्छा लगता है तो मैं फिर सेशन को शेड्यूल करवा दूंगा, और इन केस ठीक नहीं लगता है तो फिर हो सकता है कि मैं सेशन को ना रखूँ करके, है ना। तो 12 बजे आप एक बार प्रोफाइल में चेक कर लीजिएगा बस कि मेरा सेशन क्रिएटेड है या नहीं है, ठीक है। Thank you so much once again, bye bye, take care.